Hello, hello students. In this video, we are going to quickly go through the haloalkanes and the haloarenes chapter. Quick revision summary है आपके सामने। सबसे पहले एक तरफ जहां से सवाल आते ही आता है वो कि आपको CX bond की हाइब्रिडाइजेशन पहचाननी है। तो हमेशा याद रखना, कार्बन जब आपके चार एटम्स चार ग्रुप से जुड़ा हो तब वो कार्बन होता है आपका sp3 hybridized. अब इसी sp3 hybridized में आपको ये आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि वो प्राइमरी है, सेकेंडरी है कि tertiary. For example this is methyl, ये यहाँ पे कार्बन केवल हाइड्रोजन और हैलोजन से जुड़ा है। प्राइमरी में जब आपका कार्बन जिससे हैलोजन लगा है वो जब आपका एक कार्बन चेन से जुड़ा हो। सिमिलरली जब आपका कार्बन जिससे हैलोजन लगा है वो आपका जब दो कार्बन से जुड़ा हो तो सेकेंडरी। सिमिलरली जो आपका कार्बन जिससे हैलोजन जुड़ा है वो तीन कार्बन से जुड़ा हो तो टर्शरी। सिंपल। तो this is sp3। sp3 के और भी एग्जाम्पल्स है। Another one is the allylic carbon. अब अलाइलिक पोजीशन जान लेते हैं। इस पे सवाल आया है, दो बार आया है आपके बोर्ड एग्जाम्स में, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। यहाँ पे अलाइलिक कार्बन क्या होता है, ये डबल बॉन्ड दिखाई दे रही है। डबल बॉन्ड से जो डायरेक्टली सिंगल बॉन्ड से अटैच्ड कार्बन है, डबल बॉन्ड से डायरेक्टली अटैच्ड कार्बन पे जब हैलोजन होती है उसको बोलते हैं allylic position. So this position की डबल बॉन्ड के साथ वाले कार्बन को बोलते हैं अलाइलिक कार्बन। उससे हैलोजन लगे तो वो अलाइलिक हैलोजन या अलाइलिक हैलाइड हो जाता है। सिमिलरली यहाँ पे भी सेम है, ये डबल बॉन्ड है, ये सिंगल बॉन्ड है और यहाँ से आपकी डायरेक्टली हैलोजन लगी है, तो similarly it also becomes a allylic halide. अब अलाइलिक हैलाइड्स भी आपकी प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे ये वाला कार्बन केवल एक कार्बन से जुड़ा है तो प्राइमरी, ये कार्बन जिससे हैलोजन लगी है वो दो कार्बन चेन से जुड़ा है तो सेकेंडरी, जिस कार्बन से हैलोजन है वो आपका तीन कार्बन चेन से जुड़ा है तो टर्शरी। सिंपल। उसी प्रकार जो बेंजाइलिक पोजीशन होती है, बेंजाइलिक क्या है, बेंजीन रिंग से जो डायरेक्टली अटैच्ड है carbon, very important, benzene ring से डायरेक्टली अटैच्ड कार्बन को बोलते हैं बेंजाइलिक कार्बन। अब उस बेंजाइलिक कार्बन से अगर हैलोजन जुड़ी है तो वो बेंजाइलिक हैलाइड हो गई। ये भी आपकी प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी हो सकती है। प्राइमरी जब ये वाला कार्बन केवल एक कार्बन से जुड़ा है, सेकेंडरी जब ये कार्बन आपके दो कार्बन से जुड़ा है, टर्शरी जब ये कार्बन आपके तीन कार्बन से जुड़ा है। Easy. So this is sp3। Similarly sp2 में आते हैं आपके विनाइलिक एंड your aryl या फिर haloarenes. अब विनाइलिक पोजीशन क्या होती है, डबल बॉन्ड है, राइट। इस डबल बॉन्ड से आपका डायरेक्टली हैलोजन जुड़ा है। जिस कार्बन पे डबल बॉन्ड है जब उससे डायरेक्टली हैलोजन होता है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चन आते हैं। जब डबल बॉन्ड से डायरेक्टली हैलोजन जुड़ा है तो that is vinylic. यहाँ पे भी जिस कार्बन पे डबल बॉन्ड है उस कार्बन से डायरेक्टली हैलोजन, विनाइलिक पोजीशन।
अराइल क्या होता है? बेंजीन रिंग से डायरेक्टली हैलोजन का अटैच होना, वो होता है अराइलिक। इन दोनों में carbon are sp2 hybridized. Understood? आगे चलिए, next is the nature of that bond. अब जो बॉन्ड का नेचर है, यहाँ पे कार्बन हैलोजन से जुड़ा है, हैलोजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, आपका ग्रुप 17 है, वो इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ पुल करके रखता है, जिसकी वजह से this bond is very polar. अब इसकी डाइपोल मोमेंट की बात करें तो ये ऑर्डर फॉलो होता है, क्लोराइड्स का ज़्यादा डाइपोल मोमेंट है, देन फ्लोराइड्स, ब्रोमाइड्स, आयोडाइड्स। क्योंकि डाइपोल मोमेंट आपके चार्ज और डिस्टेंस पे डिपेंड करता है, तो इसीलिए this is order that is followed. उसके बाद बॉन्ड एनर्जी, तो सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड सी एफ है, क्योंकि फ्लोरीन कार्बन दोनों छोटे छोटे, तोड़ना मुश्किल है। जैसे जैसे साइज इंक्रीज होता जाता है बॉन्ड एनर्जी भी इंक्रीज होती जाती है, डिक्रीज होती जाती है। बड़ा size, longer bonds, long bonds are weak, तोड़ना आसान, तो ये वाली बॉन्ड स्ट्रेंथ की एनर्जी फॉलो होती है। उसके बाद बॉइलिंग पॉइंट बहुत important, boiling point molecular weight के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब जैसे जैसे मॉलिक्यूल बढ़ेगा आपका बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ेगा, साथ ही में जैसे जैसे ब्रांचिंग बढ़ेगी आपका बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट। जैसे कि यहाँ पे देखिए, ये आपकी चार कार्बन्स हैं, यहाँ पे भी चार हैं, यहाँ पे भी चार हैं, राइट, सब में चार हैं, बट जैसे ब्रांचिंग इंक्रीज हो रही है आप देखोगे कि बॉइलिंग पॉइंट आपका डिक्रीज हो रहा है। सिमिलरली एक बहुत इंपॉर्टेंट है boiling point, melting point of these dihaloarenes, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो गो थ्रू देम। इनका बॉइलिंग पॉइंट कैसे होता है कि सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट है इनका ऑर्थो का, उसके बाद है पैरा का, उसके बाद है मेटा का। मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर भी यहाँ गिवन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में बहुत बार आया है। उसके बाद सॉल्युबिलिटी, अगर इसकी बात करें तो बच्चा इसका सॉल्युबिलिटी पानी में कम होता है क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं बना पाता वाटर के साथ, पर ये आपके इनऑर्गेनिक, अ, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में बहुत ज़्यादा सॉल्युबल होता है, राइट, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में सॉल्युबल होता है। उसके बाद आते हैं methods of preparation of haloalkanes, very very important. सबसे पहले है रिएक्टिविटी ऑर्डर ऑफ अल्कोहल। तो बच्चा यहाँ पे कौन सा रिएक्टिविटी ऑर्डर फॉलो होता है? Tertiary is more than secondary is more than primary वाला, बहुत इंपॉर्टेंट। उसके बाद ये सारे रिएक्शन है अल्कोहल के साथ हो क्या रहा है, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन हो रहा है कि आपका OH जाएगा, उसकी जगह में आपका क्लोरीन आ जाएगा। मैंने सारे यहाँ पे मेथड्स लिखे हैं। साथ ही में HCl के साथ एक और चीज़ है कि जब आप एसिड के साथ अल्कोहल का रिएक्शन करवा रहे हो तो प्राइमरी और सेकेंडरी अल्कोहल के साथ आपको कोई एसिड जैसे कि ZnCl2 चाहिए, एक कैटलिस्ट, बट टर्शरी के साथ कोई कैटलिस्ट आपको नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि उसका रिएक्टिविटी बढ़ जाता है।
अब बाकी के रिएक्शंस यहाँ गिवन है, go through them, very very important. हर रिएक्शन में केवल एक ही काम हो रहा है, OH की जगह पे आपका हलाइड आयन यहाँ पे आ रहा है। अब कोई पूछेगा कि हेलो एल्केन बनाने का बेस्ट मेथड कौन सा है, तो नीचे वाला SOCl2 के साथ बेस्ट है, क्योंकि यहाँ पे जो RCl alkyl halide हमें चाहिए था उसके साथ सारे गैसियस प्रोडक्ट्स मिलते हैं, तो इसीलिए वो हमें अकेला मिल जाता है, प्योर हमें प्रोडक्ट मिलता है। नेक्स्ट देखिए हाइड्रोकार्बन से और फॉर्मेशन। अभी हमने अल्कोहल से अल्काइल हैलाइड बनाए थे, अब नॉर्मल एल्कीन से कैसे बनाने, तो यहाँ देखिए एल्केन का क्या कराते हैं आप, लाइट की प्रेजेंस में किसी भी हैलोजन से रिएक्शन करवा दो, तो हैलोजन से रिएक्शन करवाते हो तो आपको मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट, आपको मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स मिलता है। जैसे कि यहाँ पे प्राइमरी पोजीशन पे क्लोरी, क्लोरीन आ गया, यहाँ पे सेकेंडरी पोजीशन पे क्लोरीन आ गया, तो जितनी भी पोजीशंस पॉसिबल हैं हर जगह क्लोरीन आपका या हैलोजन आपका अटैक कर देता है। जैसे कि यहाँ पे ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, यहाँ पे इस एग्जाम्पल में देखो मैंने आपको कलरफुल डॉट से मार्क करके दिखाए हैं कितने तरीके के different types of carbon are present. These two carbons are exactly same, कि चाहे क्लोरीन यहाँ अटैक करे या यहाँ अटैक करे एक ही बात है, तो एक ही जगह क्लोरीन को अटैक करा सकते हो, तो this will form one product. दूसरा क्लोरीन ये बीच वाले टर्शरी कार्बन पे अटैक कर सकता है, फिर ये सेकेंडरी पे कर सकता है और प्राइमरी कार्बन पे यहाँ पे कर सकता है। तो इसकी वजह से इसके टोटल प्रोडक्ट्स आपको चार मिलेंगे। ऐसे सवाल आते हैं एग्जाम में कि बताइए कितने मोनोक्लोरिनेटेड, मोनो मतलब एक क्लोरिनेटेड प्रोडक्ट आपके इस मॉलिक्यूल से बनेगा जब आप उसका ये वाला रिएक्शन करवाओगे। ये रिएक्शन होता है बच्चा फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से, बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से ये वाला रिएक्शन होता है। तो और इसमें मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स आपको मिलते हैं। अब क्योंकि मिक्सचर मिल रहा है इसलिए बहुत अच्छा मेथड नहीं है कोई भी हेलो एल्केन प्रिपेयर करने का। नेक्स्ट देखिए एल्कीन से preparation. एल्कीन क्या करते हैं, एल्कीन लिया, उसमें हमने कोई भी halo acid H I, H C L, H B R डाला। उसके बाद क्या होता है कि आपका जो ये एच आई है, यहाँ पे मैंने बहुत अच्छे से समझा रखा है, ये जो एच एक्स है, क्योंकि इसमें क्या है बच्चा, इसमें आपका यहाँ पे देखिए ये आपका ये पॉजिटिव हो गया, ये आपका नेगेटिव हो गया, राइट। यहाँ पे क्या होगा बच्चा, यहाँ पे आपका पोलैरिटी का डिफरेंस आ गया, चार्ज का डिफरेंस आ गया, and your double bond is very electron rich. Electron rich होने से ये आपके हाइड्रोजन पे अटैक करती है, फिर कार्बोकैटायन बनता है मोस्ट स्टेबल। जहां पे भी कार्बोकैटायन बन रहा है वहां रीअरेंजमेंट पॉसिबल होता है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है।
और फिर आपका मार्कोवनिकोव एडिशन से प्रोडक्ट मिलता है कि आपका मोर सब्सटीट्यूटेड पोजीशन पे आपका हैलोजन का एडिशन होता है। ये मेजर प्रोडक्ट है, ये आपका माइनर प्रोडक्ट है, राइट। सिमिलरली अगर यही रिएक्शन मैंने एल्कीन की कोई भी halo acid but in presence of peroxide कराई तो मुझे एंटी मार्कोवनिकोव प्रोडक्ट मिलेगा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अब मेरा जो ब्रोमीन है वो मेरा लास्ट वाले कार्बन पे, लेस सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे जाके अटैक होगा। Similarly addition of halogens, alkene की ही रिएक्शन कर रहे हैं। अब एल्कीन लिया, उसमें डायरेक्टली कोई ब्रोमीन डाल दिया। याद रखना ब्रोमीन क्या है, आपका एक रेडिश कलर का सॉल्वेंट होता है। तो ये आपके एल्कीन का टेस्ट करने के लिए बहुत यूजफुल है। एल्कीन टेस्ट भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे ही रेडिश ब्राउन कलर को एल्कीन में मिलाया वैसे ही ये वाला कंपाउंड बन जाता है विसिनल डाइब्रोमाइड और ये होता है कलरलेस। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपका ब्रोमीन यहाँ पे जाके लग गया और आपका ब्रोमीन हो गया कलरलेस हो गया। तो ये आपका एल्कीन का टेस्ट भी है। साथ ही में यहाँ पे देखो, अगर आपने ब्रोमीन को एल्कीन से रिएक्ट करवाया बट अब आपने हीट दे दी, यहाँ पे आपने सी सी एल फोर की प्रेजेंस में कराया था, अब आपने हीट दे दी बच्चा, तो यहाँ पे क्या होगा, अलाइलिक पोजीशन। अलाइलिक पोजीशन कौन सी होती है, अभी बताई थी, डबल बॉन्ड से जो डायरेक्टली अटैच कार्बन है वो वाला होता है अलाइलिक पोजीशन। तो अलाइलिक पोजीशन पे आपका हैलोजन का एडिशन हो जाता है। अंडरस्टूड? चले आगे। नेक्स्ट है फिंकलस्टीन रिएक्शन। इससे भी आपके हेलो एल्केन बनते हैं। यहाँ पे बनता है केवल हेलो आयोडाइड। क्या बनता है? अल्काइल आयोडाइड की बच्चा फॉर्मेशन होती है, इसको बोलते हैं फिंकलस्टीन रिएक्शन, राइट। तो फिंकलस्टीन रिएक्शन कैसा है? ये आपका अल्काइल हैलाइड है, आप N A I dry acetone में रिएक्शन करवाते हो, कौन से अल्काइल हैलाइड ले सकते हो? क्लोरीन्स या ब्रोमीन्स, और फिर आपकी आयोडीन की फॉर्मेशन होती है यहाँ पे, और जो आपका ये बाय प्रोडक्ट बना है इसका प्रेसिपिटेट बन जाता है, right. Next is Swarts reaction. ये आप फ्लोराइड्स बनाने के, मतलब अल्काइल फ्लोराइड्स बनाने का ये एक बहुत अच्छा रिएक्शन है। नेम रिएक्शन से इंपॉर्टेंट है। कोई भी आपने अल्काइल हैलाइड लिया, क्लोरीन या ब्रोमीन, उसका आपने मेटल फ्लोराइड्स, इन सब में से किसी भी एक से रिएक्शन करवाओगे तो वो आपका अल्काइल फ्लोराइड इस प्रकार से बन जाएगा, राइट। उसके बाद आगे चलते हैं, रिएक्शन विद haloalkanes की बात करते हैं। अब यहाँ पे क्या है, nucleophilic substitution reaction, elimination and reaction with metals, ये तीन प्रकार की रिएक्शंस आपका हेलो एल्केन दिखाता है, बहुत इंपॉर्टेंट। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन की सबसे पहले बात करते हैं। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का क्या मतलब है कि आपका जो हैलोजन है वो यहाँ से जाता है और उसकी जगह पे नया न्यूक्लियोफाइल ऐड होता है। न्यूक्लियोफाइल क्या होता है? जो कि आपका इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है। क्या होता है? जो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है बच्चा, उसको हम न्यूक्लियोफाइल बोलते हैं। चाहे उस पर नेगेटिव चार्ज हो चाहे लोन पेयर्स हो, वो न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है। और आपका वो न्यूक्लियोफाइल जाके यहाँ अटैच हो जाता है और आपका हलाइड अलग हो जाता है। इनको बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन। क्यों? एक चीज जाके दूसरी चीज आने को बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन।
अब ये दो प्रकार का होता है substitution, one type is S N two type यहाँ पे लिखिए। एस एन टू रिप्रेजेंट करता है बायोमोलिक्यूलर। बायोमोलिक्यूलर मतलब कि यहाँ पे आपका जो रिएक्शन है वो रिएक्टेंट प्लस रिएजेंट दो दोनों पे डिपेंड करता है। दो चीजें ना, ये भी है और ये भी है, दो चीजें रिएक्शन में यूज हो रही हैं, तो यहाँ पे दोनों पे आपका रिएक्शन डिपेंड करता है। कंसर्टेड रिएक्शन है, यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेट बनती है, वन स्टेप रिएक्शन होता है, इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है। इसका क्या मतलब है कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमने एक एल्काइल हैलाइड बनाया, उसका OH से मैंने रिएक्शन करवाया, राइट। अब करवाते ही मेरी इस प्रकार की पांच की ट्रांजिशन स्टेट यहाँ बन गई। अब ट्रांजिशन स्टेट यहाँ पे बनती है जिसमें जो कार्बन है वो अभी पांच चीज़ों से जुड़ा है, तो वेरी अनस्टेबल, इसको कभी आप आइसोलेट नहीं कर सकते हो। तो क्या हुआ, जो OH है उसने आपका back side, OH which is the nucleophile, उसने बैक साइड से अटैक किया, उसके बाद आपका OH धीरे धीरे जुड़ने लगा और जो क्लोरीन है वो साथ में टूटने लगी। तो फिर लास्ट में क्या होता है, OH आपका बैक साइड से जुड़ जाता है, क्लोरीन आगे से निकल जाती है। तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट मिलता है वो मिलता है आपको इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन से। कैसा मिलता है बच्चा, इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन से प्रोडक्ट मिलता है। समझ गए। अब सिमिलरली रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या है, क्योंकि बैक साइड से अटैक हो रहा है तो आपका जो एल्काइल हैलाइड होना चाहिए ना वो कैसा होना चाहिए, जिसके पास अगर सोचो पीछे से अटैक कर रहे हैं तो ये बड़े बड़े ग्रुप्स हों, तो फिर ये तो अटैक ही नहीं कर पाएगा, है ना। तो ये छोटे होने चाहिए, इसीलिए यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस कम होनी चाहिए। तो रिएक्टिविटी ऑर्डर अल्काइल हैलाइड्स का ये फॉलो होता है कि मिथाइल हैलाइड्स मोस्ट रिएक्टिव है, फिर प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, राइट। अब यहाँ पे क्या है, बाकी आ, ये वाला ऑर्डर फॉलो होता है क्योंकि R I bond is easier to break than R B R then R C L then R I F. उसके बाद है एस एन टू हो गया, अब इसको एस एन वन कर दीजिए, S N one reaction. S N one मतलब यूनिमोलिक्यूलर रिएक्शन होता है, इसमें कार्बोकटायन बनता है। इसमें क्या हो रहा है ध्यान से देखो, आपका पहले ब्रोमीन यहाँ से हटता है और फिर आपका कार्बोकटायन की फॉर्मेशन पहले होती है और इसी को बोलते हैं स्लो स्टेप। क्या स्लो स्टेप में कार्बोकटायन फॉर्म होता है। उसके बाद जो भी आपका न्यूक्लियोफाइल है, अब जो कार्बोकटायन ऐसे फॉर्म हुआ उसके पास वेकेंट पी ऑर्बिटल से प्लेनर स्ट्रक्चर है। अब क्या करेगा, OH मेरा पी, ना, यहाँ से भी अटैक कर सकता है, यहाँ से भी अटैक कर सकता है, आगे से पीछे से कहीं से भी अटैक कर सकता है, क्योंकि हमारा प्लेनर स्ट्रक्चर हो गया। तो यहाँ पे आपको दो प्रकार की कॉन्फ़िगरेशन मिलती है, one is your inversion, next is your retention. और दोनों प्रकार की जब एक साथ मिलती है तो उसको बोलते हैं रैसिमाइजेशन। क्या बोलते हैं, रैसिमाइजेशन, जिसमें जब पीछे से अटैक हुआ तो इन्वर्टेड हो गया, उसी साइड से अटैक हुआ तो सेम रिटेंशन वाला प्रोडक्ट मिला। मतलब जो स्टीरियोकेमिस्ट्री पहले थी अभी भी वही स्टीरियोकेमिस्ट्री आपकी फॉलो हो रही है, तो आपको रेसिमाइजेशन वाला प्रोडक्ट, रेसिमाइजेशन मतलब दोनों चीजें एक साथ मिलना।
ठीक है। अब उसके बाद कौन-कौन से न्यूक्लियोफाइल अटैक करते हैं, ये लिस्ट है आपके एनसीईआरटी की, बहुत इंपॉर्टेंट है, गो थ्रू देम। यहाँ पे रिएजेंट है जैसे NaOH, तो NaOH अगर न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेगा तो कौन सी चीज अटैक करेगी बच्चा, वहां पे OH नेगेटिव उसमें अटैक करेगा। तो न्यूक्लियोफाइल रिएजेंट चाहे NaOH है बट न्यूक्लियोफाइल वहां OH नेगेटिव है। सिमिलरली H2O में भी, अ, H2O पूरा का पूरा न्यूक्लियोफाइल है, NaOR में RO minus is your nucleophile. तो यहाँ पे सारी लिस्ट दे रखी है न्यूक्लियोफाइल्स की, किससे क्या-क्या बनेगा वो सब कुछ लिखा हुआ है। थोड़े इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ये चार न्यूक्लियोफाइल्स, जैसे KCN और AgCN, ये वाले जो साइनाइड्स हैं एंड साथ ही में जो नाइट्राइट्स हैं, ये NO2, ये दोनों होते हैं आपके एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल्स। मतलब कि जैसे ये CN मैंने यहाँ लिखा तो यहाँ से कार्बन भी इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है और नाइट्रोजन भी कर सकता है, बट एक टाइम पे एक ही करता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हम KCN देखते हैं, KCN का अगर मैं इसको तोड़ूंगी, KCN क्या है मेरा आयोनिक कंपाउंड है, पोटेशियम साइनाइड, तो पानी में जाते ही कैसे टूट जाएगा, K प्लस और Cn माइनस के फॉर्म में टूट जाएगा, टूट जाएगा। तो यहाँ पे जो एडिशन होता है, यहाँ पे जो मेरा अल्काइल के साथ R के साथ बनता है मेरा RCN nitrile group, alkyl nitrides है अल्काइल साइनाइड्स। बट सिमिलरली अगर मैंने AgCN डाला तो बच्चा इसमें क्या होता है, याद रखना Ag और कार्बन के जो बॉन्ड है ये कैसी होती है, कोवेलेंट। कैसी बॉन्ड होती है बच्चा, ये बॉन्ड होती है आपकी कोवेलेंट, तो ये बहुत आसानी से नहीं टूटती। तो रादर क्या होता है, ये नाइट्रोजन आपका, अ, आर पे अटैक करता है, जो आर पॉजिटिव है उस पे आपका नाइट्रोजन अटैक करता है, इसीलिए इस केस में आपका आइसोसाइनाइड बनता है। सिमिलर, अ, कंसेप्ट फॉर्म, अ, फॉलो होता है आपके KNO2 और AgNO2 में। KNO2 में आपका एल्काइल नाइट्राइट्स बनता है और अगर आपने AgNO2 reagent ले लिया तो आपका नाइट्रो एल्केन बन जाता है, ठीक है। उसके बाद है आपकी ऑप्टिकल एक्टिविटी की अगर मैं बात करूँ तो this is very good example. Optical activity होती क्या आखिरकार, तो सबसे पहले ऑप्टिकली एक्टिव वो कंपाउंड्स होते हैं जो कि कायरल होंगे। कायरल कौन से होते हैं? कायरल वो कंपाउंड्स होते हैं, सबसे पहले आपको ऐसा कार्बन देखना है जो कि आपका sp3 हाइब्रिडाइज्ड हो, वेरी इंपॉर्टेंट। sp3 मतलब कि वो चार अलग-अलग चीजों से जुड़ा हो। अब sp3 देखने के बाद जब मैं उसकी मिरर इमेज बनाती हूँ तो उसकी मिरर इमेज होनी चाहिए non superimposable, right, non superimposable. साथ ही में वहां पे कोई सिमेट्री प्रेजेंट नहीं होनी चाहिए, तो आपका compound chiral and optically active होगा।
कायरल कार्बन तो जब चार डिफरेंट चीजों से अटैच है तो कायरल हो गया, बट ऑप्टिकली एक्टिव होने के लिए उसमें कोई सिमेट्री नहीं होनी चाहिए और उसकी जो मिरर इमेज है वो कैसी होनी चाहिए, नॉन सुपर इम्पोजेबल। एंड इन्हीं को हम इनांशियोमर्स भी बोलते हैं। अब यहाँ मैंने बहुत अच्छे एग्जाम्पल से आपको समझा रखा है इनांशियोमर्स क्या होते हैं, जो एक दूसरे की मिरर इमेज है। देखो जब मैं इस मॉलिक्यूल को आगे मिरर लगाऊंगी तो मुझे कुछ ऐसा दिखेगा, सी एच थ्री यहीं दिखेगा, ओ एच मुझे यहाँ दिखेगा, एच दूर है तो यहाँ पे भी दूर दिखेगा, ये एच पास है तो ये एच पास दिखेगा, राइट। तो इसी प्रकार से मिरर इमेज दिखेगी। अब मैं ये मिरर इमेज इस पे सुपर इम्पोज करूंगी तो नहीं होगी, तो ये इनांशियोमर्स हो गए। सिमिलरली डायस्टीरियोमर्स क्या होते हैं, वो वो होते हैं बच्चा कि जिसमें आपके मॉलिक्यूल्स तो सेम है, दीज आर दोज मॉलिक्यूल्स जिसमें जो कि इनांशियोमर्स नहीं है। तो जैसे कि यहाँ पे OH लिखा, यहाँ पे OH आ गया, अब OH की जगह यहाँ H आ गया, मतलब ये दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज तो नहीं है, बट यहाँ पे मॉलिक्यूल सारे सेम है, मतलब सी एच थ्री है, इस कार्बन से एच ओ एच है, यहाँ पे भी इस कार्बन से एच ओ एच है, इस कार्बन से एच ओ एच है, यहाँ पे भी इस कार्बन से एच ओ एच है, मतलब जिस कार्बन से जो मॉलिक्यूल्स अटैच थे वो सेम है, बस उनका अरेंजमेंट डिफरेंट हो गया, तो वो डायास्टीरियोमर्स हो गए। फिर सिमिलरली आपके पास नेक्स्ट होते हैं मीजो कंपाउंड्स। मीजो कंपाउंड्स क्या होते हैं, जिनमें आपकी आ जाती है प्लेन ऑफ सिमेट्री। ध्यान से देखना, जैसे ये सी एच थ्री ऊपर और नीचे, ये एच इधर, ये ओ एच इधर, ये एच इधर, ये ओ एच इधर, इनके बीच में अगर मैं एक प्लेन डालती हूँ तो मुझे क्या लगेगा कि ये एक दूसरे की मिरर इमेज बना रहे हैं। तो ये होते हैं मीजो कंपाउंड्स, इनमें होती है सिमेट्री। तो जिनमें सिमेट्री होती है वो क्या हो जाते हैं, आपकी एक कायरल हो जाते हैं, मतलब कि ऑप्टिकली इनएक्टिव होते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें। अब जो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड है उनको वो क्या सोच समझ के हमने बोला है कि वो ऑप्टिकली एक्टिव है, तो बच्चा एक पीपीएल लाइट होती है जिसको बोलते हैं प्लेन पोलराइज लाइट। अगर वो मैं ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड से पास कराती हूँ और फिर वो रोटेट करती है चाहे राइट डायरेक्शन में चाहे लेफ्ट डायरेक्शन में, तो इसका मतलब वो ऑप्टिकली एक्टिव है। और अगर उसने रोटेट नहीं किया, वो एज इट इज चली गई, तो इसका मतलब ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड है। तो अगर वही लाइट राइट में रोटेट होती है तो आपका कंपाउंड डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, वो लेफ्ट में होती है तो लीवो रोटेटरी। उनके सिंबल्स मैंने नीचे लिखे हुए कैसे वो रिप्रेजेंट किए जाते हैं, स्मॉल डी और प्लस से, स्मॉल एल और माइनस से। अंडरस्टूड? अब यहाँ पे जो ये कायरल कंपाउंड है बच्चा आपके यहाँ पे ये हुआ, ये सारी चीजें समझ आई। उसके बाद अगर जो लेफ्ट और राइट है ये दोनों की मात्रा 50-50% आपकी बन रही है कोई भी रिएक्शन में, जैसे कि हमने देखा था एस एन वन में आपके दो प्रकार के कंपाउंड्स बनते हैं, रिटेंशन वाले भी और इन्वर्जन वाले भी, देखा था। तो उसमें डी और एल आपके कैसे बनते हैं, बराबर मात्रा में अगर बन गए तब उनको बोला जाता है रेसमिक मिक्सचर। जरूरी थोड़ी है जितना रिटेंशन बने उतना आपका, उतना आपका इन्वर्जन बने। इन्वर्जन आपका 60% बन सकता है, रिटेंशन आपका 40% बन सकता है। तो वो रेसमिक मिक्सचर नहीं है, वो रैसिमाइजेशन है। रासमिक मिक्सचर तब होता है जब ये भी 50% है, ये भी 50% है। अंडरस्टूड? चलिए उसके बाद एलिमिनेशन रिएक्शन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एलिमिनेशन रिएक्शन में क्या होता है बच्चा, यहाँ पे भी हम एक बेस लेते हैं। बेस की भी सेम आपकी चीज़ें हैं, सेम आपका जैसे न्यूक्लियोफाइल डिस्क्राइब किया था वैसे ही बेस को डिस्क्राइब करते हैं। जो बेस होता है उसके पास क्या होता है, बहुत ज़्यादा नेगेटिव चार्ज होता है या फिर इलेक्ट्रॉन पेयर रिच होता है। तो फिर मैम न्यूक्लियोफाइल और बेस में डिफरेंस क्या हुआ? तो बच्चा जो बेस है ना आपका, वो क्या करता है, हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्ट करके जाता है केवल। न्यूक्लियोफाइल तो क्या कर रहा था, न्यूक्लियोफाइल तो लग जा रहा था आपकी कार्बन चेन के साथ। बेस क्या करता है, इवन दो उसके पास चार्ज है नेगेटिव और नेगेटिव चार्ज है, लोन पेयर्स है, बट वो केवल और केवल हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्ट करता है, केवल इतना ही काम है उसका, तो तब उसको बेस बोला जाता है। अब जो बेस है वो हाइड्रोजन ऊपर से लेता है और आपका जो हैलोजन है वो नीचे से लेके जाता है, और इस प्रकार से फिर आपकी एल्कीन बन जाती है। एलिमिनेशन हो रहा है यहाँ पे, किसका एलिमिनेशन होता है, minus H X, hydrogen and halogen का एलिमिनेशन होता है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं डीहाइड्रो हैलोजिनेशन रिएक्शंस। ठीक है, अब जो बेस है उस पर नेगेटिव चार्ज हो सकता है, लोन पेयर हो सकता है, एब्स्ट्रैक्ट करता है हाइड्रोजन, सारी चीजें यहाँ लिखी है। एंटी पेरीप्लेनर एलिमिनेशन होता है, मतलब अगर हाइड्रोजन ऊपर से गया है तो आपकी हैलोजन नीचे से जाएगी। सिमिलरली जैसे आपका ये वाला एल्कीन, जैसे कि ये वाला कंपाउंड है एच बी आर, राइट। अब ये मैं, ये आपका क्वेश्चन है कि मेरा बी आर यहाँ है, तो यहाँ पे बी आर अगर यहाँ से गया तो हाइड्रोजन यहाँ से भी जा सकती है और एक हाइड्रोजन यहाँ पे भी होगी, वो भी जा सकती है, तो कौन सी जाएगी? तो देखो अगर हाइड्रोजन यहाँ से जाती है तो आपका पेंट वन ईन बनता है, which is less substituted alkene. अब अगर यहाँ से हाइड्रोजन जाती है तो आपका मोर सब्सटीट्यूटेड एल्कीन बनता है, which is your major product, right. This is your major product, more substituted alkene. तो बच्चा यही बनता है आपका, इसको बोलते हैं ज़ेडसेफ रूल। आगे चलते हैं एलिमिनेशन वर्सेस सब्सटीट्यूशन, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट लिस्ट है, मैंने यहाँ बना रखी है, कब एलिमिनेशन होगा कब सब्सटीट्यूशन होगा, you can go through that कि जब प्राइमरी हलाइड होगा तो आपका एलिमिनेशन नहीं होने वाला, सब्सटीट्यूशन कब होगा, तो this is important list once again. उसके बाद आता है रिएक्शन विद मेटल्स, लास्ट है आपकी haloalkanes की रिएक्शन, जिसमें बच्चा अगर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है आपका, उससे अगर रिएक्शन करवाते हैं तो आपका वो एक मेटल है मैग्नीशियम, उससे रिएक्शन होता है। यहाँ पे क्या होगा, आपका एल्काइल हलाइड मैग्नीशियम से रिएक्ट करके आपका R M G x product बना देगा, जिसको बोला जाता है Grignard reagent, which is very highly reactive.
अब जो बच्चा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है उसके पास है आर एम जी की तो होती है पोलर बॉन्ड और एक्स की होती है आपकी किस प्रकार से, this is your ionic bond, right. अब जो आर एम जी एक्स है आपका वो वाटर से रिएक्ट करके क्या बना देता है, आर एच बना देता है, वाटर से हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्ट करता है, तो यहाँ से ये पूरा का पूरा कंपाउंड चला जाता है और आपका आर एच बन जाता है। वुड्स रिएक्शन क्या होती है, इसको डाइमराइजेशन रिएक्शन भी बोल सकते हो। यहाँ पे दो एल्काइल हलाइड्स बच्चा साथ में रिएक्ट करते हैं और आपकी ब-, in the presence of sodium and dry ether बना देते हैं इस प्रकार का dimer product, C H three C H three product, right, understood. चलिए तो यहाँ तक हमारी सारी रिएक्शंस खत्म होती हैं, अ, haloalkanes की। साथ ही में मेरे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपसे शेयर करने के लिए, which is about the all India test series that Rankplus is conducting, right. इस AITS test series का पार्ट बनने के लिए आपको क्या करना है, केवल rankplus की ऐप डाउनलोड करनी है, वहाँ पे जाके AITS सर्च करोगे तो यू विल गेट द, uh, जो भी आपका टेस्ट सीरीज है वहाँ पे आपको दिख जाएगा, एनरोल कर सकते हो। ये टेस्ट सीरीज के फ़ायदे क्या-क्या हैं, ये टेस्ट सीरीज उनके लिए है अगर आप नीट का या जेई का एग्ज़ाम दे रहे हैं उन बच्चों के लिए है। नीट के एग्ज़ाम के लिए आपको 18 टेस्ट मिलेंगे, जेई के एग्ज़ाम के लिए आपको 25 टेस्ट मिलेंगे, जिसमें जेई मेंस और जेई एडवांस दोनों के टेस्ट हैं। ये टेस्ट दोनों हिंदी और इंग्लिश मीडियम में हैं। इन टेस्ट के आपको टेक्स्ट सॉल्यूशंस प्रोवाइड किए जाएंगे, साथ ही में जैसे ही आप टेस्ट दोगे आपको रिजल्ट एनालिसिस मिलेगा एंड उसके साथ साथ आपको ऑल इंडिया रैंक भी अपनी पता चलेगी। तो if you are looking for a test series at a very affordable price of just triple nine, तो you should download Rankplus app and enroll in the test series. And please let me know कि आपकी क्या रैंक आती है in the next test. Till then bye bye, hope you learn something from today's video. Thank you so much.